Advance tax income tax का बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। अभी आपका जो financial year है तेईस चौबीस खत्म हो चुका है और financial year चौबीस पच्चीस भी स्टार्ट हो चुका है। ये किसी पर्टिकुलर financial year से रिलेटेड नहीं है, बहुत ही पुराना कंसेप्ट है, ये आपको हर बार ही काम आने वाला है। अगर आप एडवांस के अंदर ढंग से टाइम से प्लानिंग कर लेंगे और आईटीआर भरेंगे, आईटीआर भरते समय अगर आपका कोई वहाँ पर टैक्स पेबल आ रहा है तो आपको पता होगा टैक्स के साथ साथ में बहुत सारा इंटरेस्ट पेड करना पड़ जाएगा अगर आपने advance tax के बारे में नहीं जाना है तो। इस वीडियो के लास्ट तक अगर आप बने रहेंगे तो advance tax से रिलेटेड जितने भी डाउट हैं वो सारे आपके क्लियर हो जाने वाले हैं। तो advance tax का कंसेप्ट क्या है? सबसे पहले तो है pay-as-you-earn. आपको पता होगा एक अप्रैल 2024 को आपका ये साल ख़त्म हुआ है और ये साल चलेगा आपका 31 मार्च 2025 तक। तो दोस्तों एक साल तो ये पूरा का पूरा हो गया, 12 मंथ। उसके बाद में जो आप अपनी आईटीआर भरेंगे वो 31 जुलाई 2025 तक भरेंगे। तो मतलब इसके बाद में अप्रैल, मई, जून, जुलाई चार महीने आपके ये हो चुके हैं। अगर आप अपनी आईटीआर इकतीस जुलाई तक नहीं भरते हैं तो बिलेटेड आईटीआर आप अपनी 31 दिसंबर 2025 तक भर सकते हैं, जो कि पाँच महीने और हो गए। तो टोटल 12 और 9 इक्कीस महीने बाद अगर आपने अप्रैल में कोई कमाई करी है उसका टैक्स गवर्नमेंट को 21 महीने के बाद मिलना था। अगर आप 31 दिसंबर को लास्ट तारीख को भी आईटीआर भरते हैं तो गवर्नमेंट को इतना सब्र नहीं होता है। गवर्नमेंट कहती है कि कोई भी कमाई करी है तो हमें टैक्स चाहिए, pay-as-you-earn, जैसे आपने कमा लिया वैसे हमें दे दो। Need to paid in instalment, यहाँ पे किस्तों के अंदर आपको advance tax गवर्नमेंट को देना है। किस व्यक्ति को देना है वो है if estimated tax liability is more than ten thousand. ये क्या होता है, आपका जो चौबीस पच्चीस financial year चल रहा है ये साल खत्म होगा, जब आपका जो टैक्स बनेगा वो अगर दस हज़ार से ज़्यादा का बनेगा तब गवर्नमेंट कहती है हमें एडवांस में चाहिए। अगर आपका नौ हज़ार रुपये का ही टैक्स बनेगा आईटीआर भरते समय या लास्ट में तो आपका कोई advance tax हमें नहीं चाहिए, कोई भी ब्याज वगैरह आपका नहीं लगाएंगे। तो ये कैसे पता लगेगा आपको, ये आपको एस्टिमेट करना पड़ेगा। मतलब आपको पता होगा सैलरी की इनकम आती है, सैलरी की इनकम में अगर टैक्स बनता है तो मोस्ट ऑफ द केसेस में टीडीएस कट जाता है। इसके बाद में हाउस प्रॉपर्टी, इसके बाद में कैपिटल गेन, इसके बाद में अगर कोई पीजीबीपी बिजनेस की इनकम आती है या अदर सोर्स की पार्ट टाइम इनकम आती है, इनको मिलाना है, टैक्स कैलकुलेट करना है, दस हज़ार से ज़्यादा का बनता है तो आपको एडवांस में टैक्स भरना पड़ेगा, अदरवाइज इंटरेस्ट आपका लग जाएगा सेक्शन दो सौ चौंतीस बी के अंदर जिस टाइम आप आईटीआर भरेंगे। अगर आपका किसी ने टीडीएस काट लिया है या कहीं पर आपका टीसीएस कलेक्ट हो चुका है तो ये आपका advance tax ही माना जाएगा। इसके अगर ये चीज़ हो चुकी है तो अलग से आपको कोई भी advance tax भरने की जरूरत नहीं है। तो advance tax आपका कैसे कैलकुलेट किया जाएगा, आपको मैंने बता दिया। पांच तरह की हेड होती है, salary, capital gain, house property, PGBP, other source. इन पांचों को आप जोड़ लेंगे, वो आपकी बन जाएगी gross total income. Gross total income के बाद में उसके ऊपर आपको न्यू या ओल्ड टैक्स रिजाइम आपको पता होगा, ये आप ही को सिलेक्ट करना पड़ेगा, न्यू में जाना है या ओल्ड में, उसका आपको टैक्स कैलकुलेट कर लेना है। पचास लाख से ऊपर इनकम है तो सरचार्ज लगेगा, वो टैक्स लाइबिलिटी आएगी, उस पर हेल्थ एंड एजुकेशन सेस आपको चार परसेंट देना है, वो आपकी टैक्स लाइबिलिटी आ जाएगी। अब आप देख लें कि एट्टी सेवन ए की रिलीफ आपको ओल्ड टैक्स रिजाइम में बारह हज़ार पाँच सौ की, न्यू टैक्स रिजाइम में पच्चीस हज़ार की अवेलेबल है या नहीं है, ये देख लें। कोई T D S T C S पहले कट चुका है तो वो देख लें। उसके बाद में जो ये आपका टैक्स लाइबिलिटी आएगी, ये अगर दस हज़ार से ज़्यादा की बनती है तब आपको advance tax पे करना है। तो इस तरह से आप अपना advance tax की कैलकुलेशन कर सकते हैं। अब advance tax आपको कैसे भरना है, तो ये देखिए इन्होंने डेट डिसाइड कर दी है कि इस तारीख से पहले पहले हमें advance tax पे कर दो आप। अब आपको मैंने फिर से बताया था एक चार चौबीस को जो आपका साल खत्म होगा तो आपका चौथा महीना, पाँचवा महीना और छठा महीना 15 JUNE, मतलब छः महीने पूरे भी नहीं हुए हैं, क्वार्टर पूरे होने से पहले ही इस क्वार्टर का टैक्स आपको हमें दे देना है। जो टोटल टैक्स आपने कैलकुलेट किया है, एस्टिमेट किया है, उसका 15% हमने आपको देना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल आपको लगा कि मेरा एक लाख रुपए का टैक्स बनता है जब मैं आईटीआर भरूंगा, जब गवर्नमेंट कहती है भाई साहब पंद्रह हज़ार रुपये तो आप यहीं दे दो हमें, जो कि 15 JUNE होगा। इसके बाद में 15 SEPTEMBER में आपको पैंतालीस हज़ार रुपये देने हैं, लेकिन पंद्रह आपने दे दिए हैं तो आपको तीस हज़ार रुपये और देने हैं यहाँ पे। अब 15 SEPTEMBER में पचहत्तर परसेंट टैक्स, पचहत्तर हज़ार रुपये देना है आपको, लेकिन पैंतालीस तो आपने पहले ही पेड कर दिया है। इसके बाद में आपको तीस हज़ार रुपये टैक्स यहाँ पे पे करना है। बाकी जितना भी टैक्स बनता है दोस्तों एक लाख रुपए, तो पचहत्तर हज़ार आपने यहाँ पे दे दिया है, बाकी का पच्चीस हज़ार रुपये टैक्स आपका जो है वो 15 MARCH तक पे कर देना है। तो इस तरह से चार किस्तों में आपका जितना भी टैक्स बनता होगा वो आपको एडवांस के अंदर ही आपको पे कर देना है। और दोस्तों एक और चीज़ मैं बताना चाहता हूँ, अगर आप 15 MARCH तक पे नहीं कर पाए हैं तो 31 MARCH तक भी अगर आप पे कर देते हैं तो वो भी आपका advance tax के अंदर कैलकुलेट हो जाएगा। बहुत सारे एफ ए क्यूज हैं वो आपके इस वीडियो में डिस्कस हो जाएंगे। ओल्ड टैक्स रिजाइम में आप जाते हैं और आपकी टैक्सेबल इनकम, आपको पता होगा बहुत सारी डिडक्शन और एग्जम्पशंस का बेनिफिट आपको मिलता है और आपकी इनकम पाँच हज़ार रुपये से कम आ जाती है तो एटी सेवन एक कहता है कि आपको रिबेट मिल जाएगी, बारह हज़ार पाँच सौ का टैक्स आपको नहीं देना पड़ेगा, आपका टैक्स जीरो हो जाएगा। अगर आपका टैक्स ही नहीं है तो आपका advance tax भी आपको नहीं भरना है। लेकिन 31 जुलाई 2000 जो भी इसकी ड्यू डेट है, 24 में भर रहे हैं या 25 में भर रहे हैं, उससे पहले अगर आप अपनी आईटीआर भरेंगे तभी आप ओल्ड टैक्स रिजाइम में जा सकते हैं। टेन आई ई ए का फॉर्म भी आपको भरना पड़ेगा। 31 जुलाई के बाद में आपको ओल्ड टैक्स रिजाइम का बेनिफिट नहीं मिलने वाला है। वहीं पर अगर आप न्यू टैक्स रिजाइम में जाते हैं और आपकी सारी की सारी डिडक्शन वगैरह लेने के बाद आपकी इनकम 7 लाख तक आ जाती है तो आपको पता होगा 3 लाख तक तो टैक्स फ्री है। 3 लाख से 7 लाख पर बनने वाला टैक्स जो होता है वो 25,000 होता है। इस 25,000 रुपये की रिबेट एटी सेवन ए में मिल जाएगी। अगर आपका कोई भी टैक्स नहीं है तो किसी भी तरह का advance tax भी आपको नहीं देना है। अब बात कर लेते हैं the tax payer who have opted presumptive taxation. आपको पता होगा आईटीआर फॉर्म, आईटीआर का जो फॉर्म 4 होता है इसके अंदर आप अपनी सेल का अगर ऑनलाइन आ रही है तो 6%, अदरवाइज कैश के अंदर आ रही है तो 8% दिखाएंगे। और अगर आप एक सर्विस प्रोवाइडर हैं तो अपनी सर्विस का 50% नेट प्रॉफिट दिखा देते हैं। तो जो व्यक्ति 44 एडी में, एडीए में अपनी रिटर्न भर रहे हैं तो उनकी आपको advance tax 4 किस्तों में ना भर के एक ही किस्त में भरना है, वो आप 15 MARCH तक भर सकते हैं। अगर 15 MARCH को भी नहीं भर पाए तो 31 MARCH को भर दें तो वो भी आपकी advance tax की लाइबिलिटी पूरी हो जाएगी। आईटीआर 4 जो व्यक्ति भरता है। इसके बाद में कोई भी एनआरआई है, नॉन रेजिडेंट ऑफ इंडियन है, इंडिया में नहीं रहते हैं या रहते हैं एक सौ बयासी दिन से ज़्यादा इंडिया से बाहर रहे थे तो उनको अगर टैक्स बनता है दस हज़ार से ज़्यादा तो उनको भी advance tax भरना पड़ जाएगा। अब सीनियर सिटीजन की बात कर लेते हैं दोस्तों। हमारे देश का एक ऐसा तबका, ऐसा हिस्सा है जिन्होंने पूरी लाइफ अपना कंट्रीब्यूशन किया है, देश के लिए काम किया है। ऐसा कोई भी व्यक्ति जो साल के बीच में भी साठ साल या उससे ज़्यादा हो जाता है तो उस व्यक्ति को advance tax नहीं भरना है। आपको पता होगा इनकी सैलरी की इनकम आ सकती है, नहीं आ रही है तो पेंशन की इनकम आती होगी। इसके बाद में कैपिटल गेन आता है, हाउस प्रॉपर्टी आता है और अदर सोर्स आता है। अगर इन चारों से ही इनकम आ रही है तो advance tax नहीं भरना है। पांचवा हेड पीजीबीपी, अगर ये लोग बिजनेस कर रहे हैं फिर हम आपसे advance tax लेंगे, क्योंकि आप बिजनेस कर रहे हो तो आप पूरे एक्टिव हो तो advance tax भी आपको देना पड़ेगा। अब बात करते हैं in case of advance tax paid assessee is more than his income. अब अगर मान लो दोस्तों आपका पच्चीस हज़ार रुपये का टैक्स आपने एडवांस में भर दिया है, अब आपने आईटीआर भरी, जब पता लगा कि आपका टैक्स तो बीस हज़ार रुपये बन रहा है, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है दोस्तों। जो एक्स्ट्रा पाँच हज़ार रुपये हैं ये आप इनकम टैक्स की रिटर्न भरेंगे तो आप इसे रिफंड ले सकते हैं। और इस इंटरेस्ट रिफंड के ऊपर दोस्तों जब आप आईटीआर भरेंगे तो उस financial year का, जैसे कि अगर आपने एक चार इस से इकतीस तीन चौबीस वाले साल के लिए आईटीआर भरी है तो आपने आईटीआर भर दी तो एक चार दो हज़ार चौबीस से आपको जो है जब आईटीआर भर देंगे तो तब से आपको इंटरेस्ट भी मिलेगा छः परसेंट पर एनम के हिसाब से। तो एक्स्ट्रा advance tax भरा गया तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, वो आप रिफंड ले सकते हैं। If the tax paid is the same year in which the income is belong और अर्न, दोस्तों it is called advance tax. अब मैंने फिर से आपको बता देता हूँ, एक चार तेईस से इकतीस तीन चौबीस इस साल के अंदर आपने कोई भी टैक्स भरा तो ये आपका advance tax आ जाएगा। advance tax आ जाएगा तो उसके अकॉर्डिंग उसके रूल हो जाएंगे। अब ये साल खत्म हो गया, अब अगला साल शुरू हो गया जो कि चौबीस पच्चीस हो जाएगा। अब इस चौबीस पच्चीस के अंदर अगर आपने कोई भी टैक्स भरा है, भरा इस साल के लिए है और भरा इस साल में है, तो ये आपका सेल्फ असेसमेंट टैक्स कहलाएगा, ये advance tax नहीं कहलाएगा। इसके बाद में दोस्तों प्रॉपरली आपको advance tax कैलकुलेट करना हो तो ये इनकम टैक्स की वेबसाइट है, इसका हम लिंक भी दे देंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अदरवाइज आप गूगल पर सिंपली भी लिख सकते हैं एडवांस टैक्स कैलकुलेटर। आप अपनी इनकम डालेंगे तो वहाँ पे आपको शो कर जाएगा कि कितना advance tax आपको कब कब भर देना है। इसके बाद में दोस्तों हेड ऑफ पेमेंट हमने ऑलरेडी बताया कि अदर देन कंपनी या कंपनी है। इसके बाद में पेमेंट ऑफ टैक्स के अंदर आप advance tax ले लेंगे, फिर असेसमेंट ईयर सेलेक्ट कर लेंगे, फिर आपका पैन नंबर डालेंगे और इस तरह से आप अपना advance tax बड़े ही ईजी स्टेप से भर सकते हैं। और एक और क्वेश्चन आता था कि अगर advance tax भरना है तो क्या हमने खुद के अकाउंट से ही भरना पड़ेगा? तो ये जरूरी नहीं है दोस्तों कि आपका खुद का ही अकाउंट हो। हालांकि आप अपने अकाउंट से भरेंगे तो ये थोड़ा सा ज़्यादा बढ़िया हो जाता है कि कल को आपके बुक्स ऑफ अकाउंट या कहीं पे अकाउंट स्टेटमेंट देते हैं, लेकिन आपका पैन नंबर खुद का होना चाहिए। आप अपने पैन कार्ड के हिसाब से चलान भरें परमानेंट अकाउंट नंबर से, और आप किसी का भी अकाउंट, किसी की भी यूपीआई या बैंक से जाकर के नकद भी ये जो है चलान भर सकते हैं।
Advance tax paid will show in form 26 A S. आपको पता होगा ए I S, T I S और फॉर्म छब्बीस ए एस तीन तरह के फॉर्म होते हैं, ये तीन तीन महीने में अपडेट होते रहते हैं। तो जो भी आपका financial year 23-24 का आपका जो टी डी advance tax वगैरह भरा होगा, वो जब आई टी आर भरेंगे तो आप अपने ए एस, टी एस और छब्बीस एस में जरूर क्रॉस वेरीफाई कर लें। वहाँ पे बोल रहे होंगे तब भी आपको इसका इनपुट मिलेगा, अदरवाइज आपको नोटिस मिसमैच का आ सकता है। तो advance tax भरने के लिए चालान 280 आपको भरना पड़ेगा, ये हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है। नेक्स्ट एफ ए क्यूज ये है दोस्तों, अगर आप पेमेंट नहीं करते हैं advance tax की, मतलब advance tax को नहीं भरते हैं तो क्या होगा, जब भी आप अपनी आई टी आर भरेंगे, आई टी आर भरते समय आपका कोई भी टैक्स पेबल आएगा तो income tax का जो सेक्शन है दो सौ चौंतीस बी, दो सौ चौंतीस सी, वहाँ पे आपको काफ़ी हैवी अमाउंट में इंटरेस्ट भी देना पड़ेगा टैक्स के साथ साथ में। अब इसके बाद में बात कर लेते हैं दोस्तों, what happen if I miss the deadline of payment of the fourth instalment. अगर आप 15 मार्च तक भी इंस्टॉलमेंट नहीं भर पाते हैं तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। 31 मार्च तक जो साल चल रहा है, जिस साल के लिए आप टैक्स भरना चाहते हैं वो साल अभी तक खत्म नहीं हुआ है, तो कभी भी आप टैक्स भरेंगे तो उसको आप advance tax के नाम से ही भरेंगे, क्योंकि अभी तक ये साल चल रहा है। 31 मार्च के बाद में जो टैक्स भरेंगे वो आपका सेल्फ असेसमेंट टैक्स हो जाएगा। एनी टैक्स पेड टिल 31 मार्च जो advance tax माना जाएगा। आपको जरूरी नहीं है कि चार इंस्टॉलमेंट में भरना है, हालाँकि चार इंस्टॉलमेंट में भरेंगे तो आपका हर क्वार्टर वाइज आपका इंटरेस्ट वगैरह नहीं लगेगा। अगर फिर भी आप 31 मार्च तक अपना advance tax भर देते हैं तो ये advance tax ही माना जाएगा। If the last day of payment of any instalment, अगर आपने जिस दिन advance tax भरना है, जैसे मैंने आपको बताया था अप्रैल मई जून का 15 जून को अगर आपने भरना है, या इसके बाद में 15 सितंबर भरना है, 15 दिसंबर या 15 मार्च को, कोई भी, अ, बैंक अकाउंट का हॉलीडे है दोस्तों, then the tax payer should pay the advance tax on immediately next following day. ये सर्कुलर आया था। अगर मान लो आपने 15 मार्च फॉर एग्जांपल 2024 को advance tax भरना था, लेकिन उस दिन संडे आ गया या कोई छुट्टी आ गई, होली दिवाली आ गई, तो आपको 16 मार्च 2024 को भी भरेंगे तो भी ये माना जाएगा कि आपने जो advance tax है टाइम से ही भर दिया है। इसके बाद में दोस्तों एक और क्वेश्चन आ रहा था, मैंने पहले ही डिस्कस कर लिया है कि अगर आपने कोई A T C, A T D, H R A, home loan किसी भी तरह की कोई छूट लेनी है तो इस छूट लेने के बाद में जो आपकी टैक्स लाइबिलिटी आएगी ना, जो आपकी फाइनल टैक्स लाइबिलिटी है वो दस हज़ार रुपये से ज़्यादा बनती है, तभी आपको advance tax देना है, अदरवाइज कोई भी advance tax आपको नहीं देना। और इसके बाद बात कर लेते हैं can I pay advance tax after due date. दोस्तों you must pay advance tax before due date. चार इंस्टॉलमेंट हैं, 15 जून, 15 सितंबर, 15 दिसंबर, 15 मार्च। अगर advance tax आपने पेड नहीं किया है तो 1% पर मंथ के हिसाब से आपको इंटरेस्ट देना पड़ जाएगा। तो अब आपकी ये इच्छा है कि आप advance tax भरना चाहते हैं, टाइम से भरना चाहते हैं या नहीं भरना चाहते हैं। बेनिफिट क्या है, अगर आप advance tax भरते हैं तो सबसे पहले तो दोस्तों tax collection process speed up हो जाएगा। गवर्नमेंट को जो लास्ट में, साल के लास्ट में टैक्स मिलना था वो टाइम से मिल लिया है, तो उनको अपने प्लानिंग करने में थोड़ी आसानी हो जाएगी। डिफॉल्टिंग टैक्स रिजाइम चांसेस, अब आपने advance tax पहले से भर दिया, बाद में आपका मन बदल गया तो आपका क्या है, गवर्नमेंट को तो टैक्स मिल गया ना ऑलरेडी पहले से ही, तो ये गवर्नमेंट के बेनिफिट है। Increase in the government fund, क्योंकि गवर्नमेंट ने जो भी पैसा इकट्ठा किया है उसको यूज करेगी तो उसके कलेक्टेड अमाउंट पर आप इंटरेस्ट ले सकते हैं। फ्रॉम द गवर्नमेंट पर्सपेक्टिव है ये कैश फ्लो वगैरह आपका मिलता रहता है। और टैक्स पेयर को भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, अगर उन्होंने advance tax भर दिया है और जब आईटीआर भरते समय उनको टैक्स की पैसे की कमी पड़ गई तो आप advance tax आपका ऑलरेडी भरा होगा, इसके बाद में आपको इंटरेस्ट नहीं देना पड़ेगा। इसके अलावा दोस्तों आपको पता होगा रेड वगैरह income tax की पड़ती है या जो भी छापा सर्च सीजर होती है, वो अगर आपने advance tax भर रखा होगा तो उसके चांस कम हो जाते हैं, क्योंकि ये माना जाता है कि आप एक टैक्स अबाइडिंग पर्सन है, रूल फॉलो कर रहे हैं, टैक्स भर रहे हैं, तो इस तरह से advance tax आपके ऊपर अगर भरा होगा तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। वीडियो कैसी लगी हमें लाइक जरूर करें, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें। इस वीडियो को उन सभी लोगों में शेयर करें जो इनकम कमाते हैं और advance tax के बारे में उनको नहीं पता था। कोई डाउट क्वेरी क्वेश्चन रह गई है दोस्तों, वीडियो कैसी लगी, अच्छी या बुरी, वो भी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।